नमस्कार दोस्तों, मैं drminakshisingh, आप सभी का मेरे channel doctor Meenakshi homeopathic consultant पे बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ osteoarthritis के बारे में कि osteoarthritis क्या है, किस कारण से होता है, क्या-क्या लक्षण आपको देखने को मिलेंगे और साथ ही साथ बात करेंगे इसकी बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में भी। तो अपना वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ ही साथ बेल आइकॉन बटन ज़रूर दबाएँ, जिससे कि जब मैं अपना अगला वीडियो अपलोड करूँ तो उसका इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँच सके। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानेंगे कि osteoarthritis है क्या। osteoarthritis एक प्रकार का क्रोनिक प्रोग्रेसिव डिजनरेटिव डिजीज़ है। ये बहुत ही आम टाइप का गठिया है जिसको ओ ए नाम से भी जानते हैं। ओ ए osteoarthritis का शॉर्ट फॉर्म आप बोल सकते हैं ओ ए। यह तब होता है जबकि जॉइंट्स के बीच में जो कार्टिलेज होता है वो धीरे-धीरे से किसी कारणवश नष्ट होने लग जाता है, जिसकी वजह से जॉइंट्स में पेन होना स्टार्ट हो जाता है, स्वेलिंग हो जाती है और साथ ही साथ उसकी गति में भी कमी आ जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि कौन-कौन सी ऐसी जॉइंट्स है जिसको osteoarthritis ज़्यादा अफेक्ट करता है। तो इसमें सबसे पहला जो है वो नी जॉइंट है, बहुत ही कॉमनली अफेक्ट होता है नी जॉइंट। इसके अलावा कूल्हे की हड्डी, आपकी रीढ़ की हड्डी और साथ ही साथ में आपका जो हाथ की हड्डियाँ जॉइंट्स हैं, जैसे कि कोहनी है, आपका रिस्ट जॉइंट है, तो इन सबको भी बहुत ही कॉमनली अफेक्ट करता है। फीमेल्स में 45 ईयर के बाद ज़्यादातर केसेस देखने को मिलते हैं, लेकिन मेल्स में 45 ईयर से पहले केसेस मिल जाते हैं। और मेनली जो एज्ड पीपल होते हैं अबव 60 ईयर, उनमें भी बहुत ही कॉमनली ये डिजीज़ पाई जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कौन-कौन से ऐसे लक्षण हैं जो कि osteoarthritis के केस में देखने को मिलते हैं। तो osteoarthritis में जैसे कि आपको बताया डिजनरेटिव चेंजेस होते हैं, तो जब जॉइंट्स में चेंज हो रहा है, कार्टिलेज धीरे-धीरे क्षय हो रहा है कार्टिलेज का, तो इसकी वजह से पेन होगा, पेन बहुत ज़्यादा होगा। पेन के साथ-साथ में स्टिफनेस मिलेगी, मीन्स अकड़न, जॉइंट्स में अकड़न रहेगा, उसकी जो फ्लेक्सिबिलिटी है, लचीलापन है, वो कम होने लग जाएगा। और साथ ही साथ उसके जो मूवमेंट है, गतिशीलता, यानी जितने एक्टिवनेस रहते हैं आप चलने में, काम करने में, वो चीज़ नहीं देखने को मिलेगी। सूजन अफेक्टेड एरिया में स्वेलिंग भी मिलेगा और किसी किसी केस में आप देखेंगे कि नोट्स भी बनते हुए दिखाई पड़ते हैं कि छोटी-छोटी सी गांठें बन गई हैं जॉइंट्स में। तो ये बहुत ही कॉमन सिम्टम है osteoarthritis के केस में। अगर आपको इस तरह से कोई भी लक्षण दिखाई पड़ते हैं तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर करना चाहिए।
और मेन इसमें एक और भी सिम्टम है कि आपके जो जॉइंट्स हैं उनमें चेंजेस दिखाई पड़ने लग जाते हैं, जो आपकी हड्डी है उसमें चेंजेस पता लगने लग जाते हैं। इसके अलावा नेक्स्ट बात करते हैं कि क्या-क्या कारण है, किस वजह से जो osteoarthritis है वो होता है, क्या रिस्क फैक्टर है इसके। इसका जो सबसे पहला और मेन जो कारण है वो जो कार्टिलेज है, जैसे कि बताया कि osteoarthritis में कार्टिलेज जो है वो टूटने लग जाता है, वो नष्ट होने लग जाता है। तो इसका मेन कारण यही है, जब किसी वजह से जो कार्टिलेज है वो धीरे-धीरे से नष्ट होने लग जाएगा तो इस वजह से osteoarthritis की कंडीशन डेवलप होती है। कार्टिलेज होता क्या है? कार्टिलेज जैसे जो दो हड्डियां हैं, जॉइंट जहां आकर के मिलती हैं जिस जॉइंट पे, तो उसको प्रोटेक्ट करने का काम करता है। मींस हड्डी का जो अंतिम सिरा है उसको जो प्रोटेक्ट करता है, कवर करता है, वो कार्टिलेज कहलाता है। उसकी वजह से और साइनोवियल फ्लूइड की वजह से जो हड्डियां हैं वो आपस में रगड़ नहीं खा पाती हैं। लेकिन जब कार्टिलेज में धीरे-धीरे रगड़ पड़ता है तो उसकी वजह से हड्डियों में जो है वो एक तरह कमज़ोर हड्डियां धीरे-धीरे कमज़ोर होने लग जाती हैं, उनकी वो सुरक्षा नहीं कर पाता है, जिस कारण से osteoarthritis डेवलप हो जाता है। तो इसमें क्या जो रिस्क फैक्टर है मेन जो है वो है ओबेसिटी। अगर आप ओबेज हैं, आपका वजन ज़्यादा है, तो आप में ये परेशानी हो सकती है, क्योंकि जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं कि आपका अगर वज़न बढ़ेगा तो आपका जो वेट है वो पैरों पर ज़्यादा पड़ेगा, आपके घुटनों पर। इसकी वजह से घुटनों में osteoarthritis की कंडीशन डेवलप हो सकती है। साथ ही साथ अगर आप एज्ड पीपल है, मीन्स आपकी एज ज़्यादा है, तो भी आपको ये परेशानी हो सकती है। और इसके अलावा ज़्यादा देर तक खड़े रहने का काम करते हैं तो भी आप में ये कंडीशन डेवलप हो सकती है। और साथ ही साथ अगर आपकी फैमिली हिस्ट्री में इस तरह की परेशानी है तो भी आपको ये देखने को मिल सकता है। ये इसके रिस्क फैक्टर हुए। नेक्स्ट हम जानते हैं कि क्या-क्या इन्वेस्टिगेशन आप करा सकते हैं जिससे कि आपको पता चलेगा कि कहीं आपको osteoarthritis की कंडीशन तो आप में डेवलप नहीं हो रही है। तो इसमें सबसे पहला है x ray. X ray most important thing है। नेक्स्ट जो एडवाइस करते हैं फिजिशियंस वो है ब्लड टेस्ट। ब्लड टेस्ट जैसे कि आपको आर ए फैक्टर आप करवा सकते हैं, यूरिक एसिड टेस्ट करवा सकते हैं। यूरिक एसिड से आपको गाउट का पता चल जाएगा। आर ए फैक्टर अगर आपका पॉजिटिव आ रहा है तो इसका मीन्स आपको रूमेटॉइड आर्थराइटिस है। नेक्स्ट आप एम आर आई भी करवा सकते हैं। ये तो इसके ब्लड इन्वेस्टिगेशंस के बारे में बात की। नेक्स्ट हम जानेंगे कि कौन-कौन सी ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो कि बहुत ही सूटेबल हैं। होम्योपैथिक मेडिसिन में बहुत सारी ऐसी मेडिसिन है जो कि हम osteoarthritis के लिए यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कुछ बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि बहुत ही कॉमनली यूज़ की जा रही हैं वो आज मैं आपको बताने जा रही हूँ। नॉर्मली होम्योपैथिक मेडिसिन जो है वो टोटलिटी ऑफ symptoms के अकॉर्डिंग दी जाती हैं, तो इसलिए अगर आपके नियर बाई कोई फिजिशियन हो आप उनसे कंसल्ट करके मेडिसिन ले सकते हैं, या फिर आप मुझसे अपॉइंटमेंट लेना चाहते हैं तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर जा करके मुझसे अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। तो बात करते हैं इसके बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में।
जो कि सबसे पहली मेडिसिन है रस्टॉक्स। रस्टॉक्स बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है अगर आपको जॉइंट्स पेन है, आपको osteoarthritis की कंडीशन है उसके लिए। इसमें मेन सिम्टम क्या होगा कि मरीज जो होगा वो जब बैठा है, बैठ करके जब उठेगा तो उसको बहुत ज़्यादा असहनीय पेन होगा, लेकिन जैसे जैसे वो वॉकिंग करने लग जाएगा, टहलने लग जाएगा, तो उसका जो दर्द है वो बहुत ज़्यादा कम होने लग जाएगा या ना के बराबर हो जाएगा। तो रस्टॉक्स को आपको 200 पोटेंसी में यूज़ करना है, दो दो बूंद सुबह दोपहर शाम, दिन में तीन बार आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। आप इसको डायरेक्ट टंग पर भी ले सकते हैं डायरेक्ट, और या फिर आप ग्लोब्यूल्स में ले रहे हैं तो चार चार ग्लोब्यूल्स आप सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार ले सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन की बात करते हैं जो कि है ब्राइनिया एल्बा। ब्राइनिया एल्बा भी बहुत ही इफेक्टिव है। ब्राइनिया एल्बा जो है वो जस्ट इस रस्टॉक्स मेडिसिन के अपोजिट वर्क करती है। मीन्स ब्राइनिया में आपका जो सिम्टम आएगा मेडिसिन का, मरीज को रेस्ट करने से आराम मिलेगा, लेकिन जैसे ही वो वॉकिंग स्टार्ट करेगा उसकी परेशानी बढ़ जाएगी, दर्द जो है बढ़ जाएगा। इसके साथ ही अगर आपको पेन है, स्वेलिंग है तो भी ये बहुत ही अच्छा वर्क करती है। तो ब्राइनिया एल्बा को भी आप 200 पोटेंसी में यूज़ करते हैं, दो दो बूंद सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार ले सकते हैं आप। दो बूंद चाहे आप टंग पे लीजिए डायरेक्ट या फिर ग्लोब्यूल्स में डाल करके भी ले सकते हैं, चार चार ग्लोब्यूल्स सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार। अगली मेडिसिन जो कि है मेडोराइनम। मेडोराइनम बहुत ही इफेक्टिव है, बहुत ही ज़्यादा, जैसे क्रोनिक केस है आपका, जैसे कि मैंने आपको बताया कि क्रोनिक प्रोग्रेसिव डिजनरेटिव डिजीज़ है, तो क्रोनिक केसेस के लिए मेडोराइनम बहुत ही अच्छा वर्क करती है। अगर आपको इंटॉलरेबल पेन है कि मीन्स कि आपका दर्द बर्दाश्त नहीं हो रहा है, तो आप मेडोराइनम 200 की 2 ड्रॉप डेली ले सकती हैं मॉर्निंग में। और अगर पेन कंट्रोल है, मतलब कि बहुत ज़्यादा नहीं है, तो आप इस मेडिसिन को वीकली भी यूज़ कर सकती हैं। वीकली आपको इस मेडिसिन की दो बूंद लेनी, मीन सप्ताह में आप दो बूंद इस मेडिसिन का ले सकते हैं। अगली मेडिसिन है एपिस मेलिफिका। एपिस मेल को आपको 30 पोटेंसी में यूज़ करना है। अगर आपको पेन है, पेन स्टिंगिंग टाइप का, मीन्स चुभन वाला पेन हो रहा है और साइनोवियल फ्लूइड जैसे कम होने लग जाता है, तो उसकी वजह से जो परेशानियां आती हैं उस केस में भी इसका बहुत ही अच्छा रोल है। और साथ ही साथ अगर आपके जॉइंट में पेन बना हुआ है तो एपिस मेल को 30 पोटेंसी में यूज़ कीजिए, दो दो बूंद सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार ले सकते हैं। नेक्स्ट एक मेडिसिन की बताने जा रही हूँ जो कि पेटेंट है, आपकी हड्डियों को मजबूत बनाने का काम करता है, वो है होम्योकैल। होम्योकैल टैबलेट बहुत ही इफेक्टिव है। इस मेडिसिन टैबलेट्स को आप दो से तीन टैबलेट सुबह दोपहर शाम दिन में तीन बार यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव है होम्योकैल टैबलेट आपकी हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए, तो आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं साथ में। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि पसंद आया है तो उसको लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.